आप लोग देखते हैं कि आपके राज्यों में विधानसभा चुनाव होते हैं। जिस राज्य में आप देखेंगे विधान परिषद है, वहाँ विधान परिषद का चुनाव होता है। हमारे देश में लोकसभा का चुनाव होता है, राज्यसभा सदस्यों के लिए चुनाव होता है, उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव होता है, राष्ट्रपति के लिए चुनाव होता है। ये सब चुनाव करवाता कौन है? तो आप देखते हैं इसके लिए एक संवैधानिक संस्था है, भारतीय निर्वाचन आयोग, Election Commission of India. लेकिन कुछ समय पहले से आप लोग देख रहे हैं और समय-समय पर आप लोग देखते भी होंगे कि भारतीय निर्वाचन आयोग यानी कि चुनाव आयोग पर प्रश्न चिन्ह लगते आए हैं और इसकी जो निष्पक्षता है ना, उस पर सवाल खड़े होते आए हैं। और आप लोग ही सोचिए, अगर निर्वाचन आयोग, चुनाव आयोग पर से मतदाताओं का भरोसा उठ जाता है, राजनीतिक पार्टियों का भरोसा उठ जाता है, तो चुनाव करवाने का कोई मतलब नहीं रहता है, लोकतंत्र का कोई मतलब नहीं रहता है। और आप देखें कि लोग वोट डालने भी नहीं जाएंगे अगर उन्हें पता चल जाए कि निर्वाचन आयोग कुछ और करने लगा है, किसी और के दबाव में काम करने लगा है, किसी और को जिताने के बारे में सोच सकता है। और इन्हीं चिंताओं को लेकर जो हमारी सर्वोच्च अदालत है, सुप्रीम कोर्ट है, इसने एक टिप्पणी की है और कुछ सवाल खड़े किए हैं चुनाव आयोग पर। राजनीतिक पार्टियां तो हर चुनाव के बाद आप देखते हैं कि चुनाव आयोग पर टिप्पणी करती है और उसकी निष्पक्षता की बात करती रहती है। तो आज आप लोग निर्वाचन आयोग के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे और मुझे लगता है कि हमारा देश की संस्था है और एक तरह से चुनाव से जुड़ी हुई है, तो एक सामान्य जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए आपके पास। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो आप देखते हैं कि इस तरह की संस्थाओं से आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग से भी हर साल ही लगभग आप देखिए हर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर हम लोग भारतीय निर्वाचन आयोग की बात करें, Election Commission of India की बात करें, तो आप देखेंगे कि जिसे चुनाव आयोग के नाम से आप लोग सामान्य तौर पर जानते हैं, और आप देखेंगे कि एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रियाओं का संचालन करता है। स्वायत्त संवैधानिक निकाय का मतलब है कि संविधान के अनुच्छेद में इसका वर्णन आप लोगों को देखने को मिलेगा और उन्हीं को आप लोग संवैधानिक निकाय कह देते हैं। और वहीं सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो वो भी संवैधानिक निकाय है। अगर आप लोगों ने संविधान का अनुच्छेद 124 पढ़ा होगा, तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात कही गई है। 28 जनवरी 1950 में उसकी स्थापना हुई थी और वर्तमान में उसमें 34 न्यायाधीश हैं। एक आपका मुख्य न्यायाधीश, 33 अन्य न्यायाधीश और इनके सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। आप लोग देखते होंगे कि किसी भी व्यक्ति को अपनी सरकारों पर भरोसा हो, नेताओं पर भरोसा हो ना हो, पुलिस व्यवस्था पर भरोसा हो ना हो, लेकिन हर कोई कहता है कि हमारी अदालत जो फैसला करेगी उस पर हमें भरोसा है। और एक आप देखिए कितना विवादित मुद्दा रहा है राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद को लेकर। और आप देखिए जब उसने फैसला सुनाया सर्वोच्च अदालत ने, तो उसने आपने देखा होगा कि मुस्लिम पक्ष ने भी उस फैसले को स्वीकारा और हिंदू पक्ष ने भी उस फैसले को स्वीकारा। तो ये है निष्पक्षता उसकी। अगर आप सोचिए कि एक पक्ष में वो फैसला देती तो उस पर भी चिन्ह प्रश्न चिन्ह खड़े हो जाते। और चुनाव आयोग देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन करता है। भारतीय संविधान का भाग अगर पाँच पंद्रह देखें आप लोग तो चुनाव आयोग से संबंधित है और जिसमें चुनाव के संचालन के लिए एक आयोग की स्थापना करने की बात की गई है। और चुनाव आयोग की स्थापना की बात करें तो 25 जनवरी 1950 को संविधान के अनुसार की गई थी और संविधान के अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक चुनाव आयोग और सदस्यों की शक्तियों, कार्य और कार्यकाल, पात्रता आदि से संबंधित है। इन अनुच्छेदों को, आर्टिकल को जरूर आप लोग याद रखिएगा। और पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, ये आप लोग सर्च करिए, गूगल का सहारा ले सकते हैं आप लोग और नीचे बताइएगा। ये आप देखेंगे अनुच्छेद 324 क्या कहता है, ये कहता है चुनाव आयोग में चुनाव के लिए निहित दायित्व, अधीक्षण, निर्देशन, नियंत्रण की बात करता है। अनुच्छेद 325 कहता है कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति विशेष को मतदाता सूची में शामिल ना करने और इनके आधार पर मतदाताओं के लिए आयोग, मतदान के लिए आयोग नहीं ठहराने का प्रावधान है। किसी इसके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। आप किस जाति से हैं, किस धर्म से हैं, फीमेल है, मेल है, यानी कि पुरुष है, महिला है या ट्रांसजेंडर है, सबको वोट दे, देने का अधिकार है। और आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। अनुच्छेद 326 कहता है कि लोकसभा एवं प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा, यानी कि 18 साल का जो हो गया होगा उसका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, मतदाता बन चुका होगा, वही करेगा। पहले 21 साल रखी गई थी, लेकिन फिर आप देखेंगे इसे 18 साल कर दिया गया था। 327 अनुच्छेद कहता है कि विधायिका द्वारा चुनाव के संबंध में संसद में कानून बनाने की शक्ति है। अनुच्छेद 328 कहता है किसी राज्य के विधानमंडल को इसके चुनाव के लिए कानून बनाने की शक्ति की बात करता है। अनुच्छेद 329 चुनाव, चुनावी मामले में अदालत द्वारा हस्तक्षेप करने के लिए बात करता है।
अगर हम लोग निर्वाचन आयोग की संरचना की बात करें कि इसमें कौन-कौन से सदस्य शामिल रहते हैं, कितने सदस्य रहते हैं और इसका अध्यक्ष यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त की बात हो रही है, तो निर्वाचन आयुक्त मूलतः केवल एक चुनाव आयुक्त का प्रावधान था। कहने का मतलब यह है कि जब चुनाव आयोग की स्थापना की गई तो आप देखेंगे केवल मुख्य चुनाव आयुक्त ही होता था, एक सदस्यीय था ये। लेकिन राष्ट्रपति ने एक अधिसूचना जारी की और एक डेट है, ये तारीख है 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को इसे तीन सदस्यीय बना दिया गया। कब? 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को। फिर आप देखेंगे इसके बाद कुछ समय के लिए इसे एक सदस्यीय आयोग फिर से बना दिया गया था और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसका तीन सदस्यीय आयोग वाला स्वरूप फिर से बहाल कर दिया गया था। और तब से अभी तक निर्वाचन आयोग में एक आप मुख्य न्याय आयुक्त देखते हैं और दो चुनाव आयुक्त देखते हैं। एक मुख्य चुनाव आयुक्त, दो अन्य चुनाव आयुक्त। और इनकी जो नियुक्ति होती है ना, उसी को लेकर आप देखिए विवाद बना हुआ है असली, क्योंकि आप देखेंगे कि इसमें जो नियुक्ति की जाती है वो राष्ट्रपति साहब के द्वारा की जाती है। जिस तरह से आप लोग राज्यपाल के मामले में देखते हैं, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति साहब कहते हैं। लेकिन आपने देखा होगा केंद्र में जिसकी सरकार रहती है, जिस भी पार्टी की, उसके नेताओं को ही राज्यपाल बना दिया जाता है। और फिर आप देखते हैं कि राज्य में किसी और पार्टी की सत्ता रहती है, जैसे आप लोग पश्चिम बंगाल चले जाइए, दिल्ली में आप लोग उपराज्यपाल के बीच और दिल्ली सरकार के बीच देख लीजिए, केरल चले जाइए, तमिलनाडु चले जाइए, आंध्र प्रदेश चले जाइए, तेलंगाना चले जाइए, बिहार चले जाइए, यहाँ आप देखते होंगे कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री यानी कि सरकार के बीच तनातनी चलती रहती है। क्योंकि अगर बीजेपी का नेता आप देखेंगे राज्यपाल बन जाता है तो वो तो आप देखिए अपनी विचारधारा पर काम करेगा और जो ऊपर के उसके आका जो कहेंगे वही काम करेगा। तो ये भी बात है। और इसी तरह से आप देखते हैं कि चुनाव आयोग की बात होती है कि इस चुनाव आयोग में आप देखेंगे क्या कहा गया है कि इस निर्वाचन आयोग का सचिवालय आप लोगों को नई दिल्ली में देखने को मिलेगा, हेडक्वार्टर, और मुख्य निर्वाचन अधिकारी ias रैंक का अधिकारी होता है और जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति की चुनाव कैसे होता है? राष्ट्रपति का लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। और आप देखिए कि द्रौपदी मुर्मू हमारे देश की अभी राष्ट्रपति बन गई हैं। क्या आपको लगता है कि बीजेपी सरकार यानी कि बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व यानी कि प्रधानमंत्री साहब राष्ट्रपति साहब से कुछ कहें और वो काम ना करें राष्ट्रपति, ऐसा मुझे लगता है कि व्यवहार में संभव नहीं है। और इसीलिए रबर स्टाम्प कह देते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति को कि आप देखिए उन्हीं की जो भी वो कहेंगे वही करना पड़ेगा आपको। ये हकीकत बात भी है। भले आप देखिए संवैधानिक संवैधानिक पद है राष्ट्रपति का, और इसी तरह से आप देखिए, अगर चुनाव आयोग में बीजेपी या अभी वर्तमान सरकार की बात कर रहा हूं, देखिए वर्तमान में जो सरकार है उसी के संदर्भ में देख रहा हूं, और इससे पहले कांग्रेस थी तो कांग्रेस भी यही करती थी, कोई नई परिपाटी नहीं है। आगे जो सरकार आएगी वो भी यही करेगी। राज्यपालों का दुरुपयोग कांग्रेस ने भी किया है, जो तमाम एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है उसका दुरुपयोग कांग्रेस के समय में भी हुआ है। ये हकीकत बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर आप सोचिए कि चुनाव आयोग में इस तरह की नियुक्ति होती है और वो किसी एक पार्टी से संबंधित हो, तो आप देखिए वो फैसला किसके पक्ष में लेगा, वो उनके आका एक तरह से कह लीजिए आप लोग मालिक साहब के। और इसी को लेकर विवाद बना हुआ है। ऐसा कहा जा रहा है कि इसकी जो चुनाव आयुक्त होते हैं इनकी नियुक्ति के लिए कोई व्यवस्था होनी चाहिए जिसमें विपक्ष भी शामिल होना चाहिए और भी लोग शामिल होना चाहिए, जिससे उनकी निष्पक्षता बनी रहे, लोगों का भरोसा बने रहे, पार्टियों का भरोसा बना रहे। इनके कार्यकाल की बात करें तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी दोनों में से पहले हो, पद तक इनका रहेगा। इनके कार्यकाल की बात करें, कई लोग आप देखिए कंफ्यूज हो जाते हैं, छः साल या पैंसठ वर्ष। मान लीजिए कि कोई चुनाव आयुक्त है, उसकी नियुक्ति चालीस साल में हो जाती है, चालीस साल की उम्र में हो जाती है, तो वो छियालीस साल तक आराम से छः साल पूरे करेगा और आप देखिए वो पैंसठ साल का नहीं होगा। लेकिन मान लीजिए किसी की पैंसठ, किसी की नियुक्ति आप देखेंगे कि तिरसठ साल में होती है, तीन साल बाद आप देखेंगे दो साल बाद वो कितने का हो जाएगा, पैंसठ साल का, तो उसे पद छोड़ना होगा, दो साल में ही पद छोड़ना होगा, तो उसी की बात होती है। इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष दर्जा प्राप्त होता है और समान वेतन और भत्ते भी मिलते हैं। जिस तरह से आप लोग सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं ना, उन्हीं के समान दर्जा इन्हें मिलता है और समान वेतन भी मिलता है और भत्ता भी उन्हीं के समान दिया जाता है। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया के समान ही पद से हटाया जा सकता है। यानी कि आप देखिए मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति हो चुकी है, इसे हटाना है, तो इसे हटाने की बात ऐसी हुई है कि सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया है ना, उसी तरह से मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाने की प्रक्रिया की बात है। अब हटाने की अगर आप लोग प्रक्रिया देखना चाहें तो उच्च न्यायालय न्यायालयों और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों, मुख्य चुनाव आयुक्त, नियंत्रक महालेखा परीक्षक के को दुर्व्यवहार या पद के दुरुपयोग का आरोप सिद्ध होने पर या अक्षमता के आधार पर संसद द्वारा अपनाए गए प्रस्ताव के माध्यम से ही इस पद पद से हटाया जा सकता है। अगर उसका दुर्व्यवहार है या आप देखिए कि पद का दुरुपयोग कर रहा हो या आरोप सिद्ध हो और या आप देखिए अक्षमता हो, वो उसका उस लायक ना हो, तो इस तरह से उसे हटाया जा सकता है संसद द्वारा।
निष्कासन के लिए दो तिहाई सदस्यों की विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। संसद में लोकसभा राज्यसभा की बात हो रही है। इसके लिए सदन के कुल सदस्यों का 50% से अधिक मतदान होना चाहिए और उपरोक्त पदों से किसी को हटाने के लिए संविधान में महाभियोग शब्द का उपयोग नहीं किया गया है। एक ला एक बात आप लोग याद रखिए, कई लोग महाभियोग शब्द की बात करने लगते हैं इसमें, लेकिन आप लोग याद रखिएगा महाभियोग शब्द का केवल एक पद के लिए आप देखिए इसका उल्लेख किया गया। संविधान का अनुच्छेद इकसठ आप लोग पढ़ेंगे तो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया की बात की गई है और किसी मामले में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। महाभियोग शब्द का प्रयोग केवल राष्ट्रपति को हटाने के लिए किया जाता है और जिसके लिए संसद के दोनों सदनों में उपस्थित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई सदस्यों के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है और यह प्रक्रिया किसी अन्य मामले में नहीं अपनाई जाती है। अब बात आती है कि इस निर्वाचन की स्थापना हो गई, इसका काम क्या है? कुछ काम होगा तभी तो इसकी स्थापना की गई है। तो चुनाव आयोग भारत में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं यानी कि इसमें विधान परिषद भी शामिल हो जाती है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव की संपूर्ण प्रक्रिया का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण करता है। और इसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य आम चुनाव या उपचुनाव कराने के लिए समय-समय पर चुनाव कार्यक्रम तय करता है। आप लोग देखते हैं ना कि जब लोकसभा हो या कहीं आप देखिए विधानसभा चुनाव हो या आप देखें कि उपचुनाव, उपचुनाव कहने का मतलब है कि कोई सीट किसी भी कारण से खाली होती है तो उस पर जो चुनाव होता है ना उसी को उपचुनाव कह देते हैं। तो कहते हैं कि किसका हो गया, डेट अनाउंस हो गई चुनाव की, चुनाव की तारीख आ चुकी है, तो उन्हीं की बात हो रही है। ये सब काम कौन करता है? चुनाव आयोग। यह निर्वाचन निर्वाचक नामावली यानी कि वोटर लिस्ट तैयार करता है और मतदाता पहचान पत्र जारी करता है। मतदाता पहचान पत्र आप लोग देखते होंगे, आपके पास होगा, तो उसी की बात हो रही है। यह मतदान एवं मतगणना केंद्रों के लिए स्थान, मतदाताओं के लिए मतदान केंद्र तय करना, मतदान एवं मतगणना केंद्रों में सभी प्रकार की आवश्यक व्यवस्थाएं और अन्य समृद्ध कार्यों का प्रबंधन करता है। और जो आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, सरपंच के हों, आप देखिए नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, और इसके लिए हर राज्य में आप देखिए चुनाव आयोग होता है। अगर उत्तर प्रदेश में देखें तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग करता है ये सब काम, और यू एमपी में देखें तो मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग मध्य प्रदेश में ये सब स्थानीय चुनाव की देखरेख करता है। ये राष्ट्रीय स्तर का चुनाव आयोग नहीं करता है स्थानीय चुनाव की देखरेख, ठीक है। यह राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है, उनसे संबंधित विवादों को निपटाने के साथ ही उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित करता है। आप लोग देखते होंगे कि पार्टियों का विवाद हो जाता है, एक पार्टी में दो बाहर हो जाते हैं, तो चुनाव चिन्ह जब्त करना, उन्हें चुनाव चिन्ह उपलब्ध कराना, ये सब काम किसके हैं? चुनाव आयोग के। निर्वाचन के बाद आयोग ठहराए जाने के मामले में आयोग के पास संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों की बैठक हेतु सलाहकार क्षेत्राधिकार भी है। यह राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए चुनाव में आदर्श आचार संहिता जारी करता है ताकि कोई अनुचित कार्य न करे या सत्ता में मौजूद लोगों द्वारा शक्तियों का दुरुपयोग न किया जाए।
और यानी कि आप लोग देखें कि सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग ना हो, इस तरह की बातें एक तरह से आपके ये नियम कह लीजिए, आदर्श आचार संहिता को नियम निर्धारित कर दिए जाते हैं। और यह सभी राजनीतिक दलों के लिए प्रति उम्मीदवार चुनाव अभियान खर्च की सीमा निर्धारित करता है और उनकी उसकी निगरानी भी करता है। यानी कि आपको इतना पैसा खर्च करना होगा अगर आप चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन आप सभी जानते हैं कि कितना पैसा जितनी एक तरह से आप देखिए तय होता है उससे कई गुना अधिक करते हैं उम्मीदवार खर्च। लेकिन यहाँ भी चुनाव आयोग की आप देखिए एक तरह से आलोचना की जाती है। आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करते हैं नेता, कई बार आप देख, देखे होंगे, लेकिन चुनाव की तरफ से, चुनाव आयोग की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया जाता है। तो उसको लेकर भी चुनाव आयोग की क्या होती है, आलोचना की जाती है कि चुनाव आयोग को आगे बढ़कर इस पर कुछ कड़े कदम उठाना चाहिए। अगर हम लोग इसके महत्व की बात करें, भारतीय निर्वाचन आयोग Election Commission of India का महत्व क्या है, तो आप देखेंगे उन्नीस सौ बावन से राष्ट्रीय और राज्य स्तर के चुनाव का सफलतापूर्वक संचालन कर रहा है और मतदान में लोगों की अधिक भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए सक्रिय भूमिका निभाता है। राजनीतिक दलों को अनुशासित करने का काम भी करता है, संविधान में निहित मूल्यों को मानता है और चुनाव में समानता, निष्पक्षता, स्वतंत्रता स्थापित करता है। विश्वसनीयता, निष्पक्षता, पारदर्शिता, अखंडता, जवाबदेही, स्वायत्तता और कुशलता के उच्चतर स्तर के साथ चुनाव आयोजित संचालित करता है। इसी लाइन पर आप देखिए प्रश्न चिन्ह भी आजकल कई राजनीतिक पार्टियां खड़ी कर रही हैं। मतदाता केंद्रित और मतदाता अनुकूल वातावरण की चुनावी प्रक्रिया में सभी पात्र नागरिकों की भागीदारी सुनिश्चित करता है और चुनावी प्रक्रिया में राजनीतिक दलों और सभी हितधारकों के साथ संलग्न रहता है। हितधारकों और मतदाताओं, राजनीतिक दलों, चुनाव अधिकारियों, उम्मीदवारों के बीच चुनावी प्रक्रिया और चुनावी शासन के बारे में जागरूकता पैदा करता है तथा देश की चुनाव प्रणाली के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ाने, उसे मजबूती प्रदान करने का काम भी करता है। और ऐसा जिसमें जैसा कि आपको बताया कि इसमें सुधार की कई बार बात हुई है। 2020 में ही आप देखेंगे ECI Election Commission of India के अधिकारियों और राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारियों सहित नौ कार्य समूहों ने चुनावी सुधारों पर अपनी मसौदा सिफारिशें प्रस्तुत की थी। नए मतदाताओं के पंजीकरण और पते में परिवर्तन सहित विभिन्न मतदाता सेवाओं के लिए सभी प्रपत्रों को एक ही प्रपत्र से प्रतिस्थापित किया जाए। कई संख्या में फॉर्म फॉर्म भ्रम पैदा करते हैं और प्रक्रिया में दक्षता को प्रभावित किया जाए। सत्रह वर्ष की आयु में सभी संभावित मतदाताओं के लिए स्कूल या कॉलेज स्तर पर ऑनलाइन पंजीकरण की सुविधा हो, ताकि अठारह वर्ष के वो लोग हों और मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वा लें। और ये आप देखेंगे इस तरह के कई सुधार की बात हुई है। और ये अन्य सिफारिश में आप देखें राजनीति, सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया पर मतदान के पहले से पहले अट्ठा अड़तालीस घंटे की मौन अवधि लगाने की बात होती है। मतदान से पहले पिछले अड़तालीस घंटों में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर प्रचार करना फिलहाल प्रतिबंधित भी है, लेकिन करते रहते हैं। राजनीतिक दलों के लिए की गई सिफारिशों में उम्मीदवार के ऑनलाइन नामांकन, पार्टी द्वारा अनुमत खर्च की एक सीमा तय करना शामिल भी है इसमें।
तो इन सब की बात होती है, लेकिन आप देखते हैं कि हो तब तो सुधार तब तो। अब बात आती है कि निर्वाचन आयोग के समक्ष चुनौतियाँ क्या-क्या हैं, समस्याएँ इसके सामने क्यों खड़ी हुई हैं और जिन समस्याओं के कारण ये घिरा हुआ है चारों तरफ से। तो बरसों से राजनीति में हिंसा और चुनावी दुर्भावना के साथ काले धन आपराधिक तत्वों का बोलबाला बढ़ा है और इसके परिणाम स्वरूप राजनीति का अपराधीकरण हुआ है और इनसे निपटना निर्वाचन आयोग के लिए एक बड़ी चुनौती बनी हुई है। आप लोग मुझे लगता है कि पुरानी मूवियाँ देखते होंगे, उसमें देखते होंगे कि एक नेताजी होते हैं, उनके पीछे गुंडे लगे रहते हैं। गुंडों का काम रहता है कि उन्हें चुनाव जिताना, पोलिंग बूथ पर आप देखिए जबरदस्ती लोगों से वोट डलवाना, पोलिंग बूथ को लूटना। लेकिन इन्हीं गुंडों के दिमाग में एक सवाल आने लगा आगे चलकर कि अगर हम नेताओं को चुनाव जितवा सकते हैं तो हम क्यों चुनाव नहीं जीत सकते हैं। तो इन्हीं गुंडों ने आप देखिए चुनाव में हिस्सा लेना प्रारंभ किया और इसी को आप लोग राजनीति का अपराधीकरण कह देते हैं। और आज के समय में तो एक तरह से प्रथा बन चुकी है, जो भी कहना हो आप लोगों को, परंपरा कह लीजिए आप लोग, कि जिस पर जितने अधिक केस होंगे हत्याओं के, बलात्कार के, मारपीट के, डकैती के, उसके चुनाव जीतने की संभावना उतनी ही बढ़ जाती है। और अभी अगर लोकसभा और राज्यसभा, विधानसभा में आप लोग निर्वाचित जो आपके प्रतिनिधि हैं उनको अगर आप देखें ना तो आधे से अधिक दागी बैठे हुए हैं, जिन पर गंभीर आरोप लगे हुए हैं। और ये हकीकत भी आप लोग आसपास अपने देखते भी होंगे इस बात को। तो आप सोचिए कि वो नियम कानून बनाएँगे तो वो अपने खिलाफ तो कभी बनाएँगे नहीं, अपने हिसाब से बनाएँगे। तो ये भी चुनौती बनी हुई है। राज्यों की सरकारों द्वारा सत्ता का बड़े पैमाने पर दुरुपयोग किया जाता है और जिसके तहत कई बार चुनाव से पहले बड़े पैमाने पर प्रमुख पदों पर तैनात योग्य अधिकारियों का स्थानांतरण कर दिया जाता है। चुनाव के लिए सरकारी वाहनों और भवनों का उपयोग कर निर्वाचन आयोग की आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन किया जाता है और चुनाव आयोग बैठ के देखता रहता है। तो इसलिए भी आलोचना होती है और चुनाव आयोग की ये चिंता भी है, चुनौती भी है। निर्वाचन आयोग के पास राजनीतिक दलों को विनियमित करने के लिए पर्याप्त शक्तियाँ नहीं हैं और किसी राजनीतिक दल के आंतरिक लोकतंत्र और पार्टी के वित्तीय विनियमन को सुनिश्चित करने की भी कोई शक्ति निर्वाचन आयोग के पास नहीं है। आप देखते हैं कि कोई किसी पार्टी से चुनाव जीतता है, किसी और पार्टी में चला जाता है। और आप देखिए कि उनके लिए दसवीं अनुसूची जोड़ी गई आयोग ठहराने के लिए, लेकिन उन्होंने उसका भी रास्ता निकाल लिया। अगर आप सोचिए कि उस पर कोई कठोर प्रतिबंध लगाया जाता है तो उन पर कोई रोक लगती। और आप देखिए जहाँ उन्हें फायदा मिलता है वहीं चले जाते हैं। हालिया वर्षों में निर्वाचन आयोग की निष्पक्षता पर भी सवाल खड़े हुए हैं। यह धारणा जोर पकड़ रही है कि चुनाव आयोग कार्यपालिका के दबाव में काम करती है, यानी कि जो आपकी सरकार बैठी हुई है ना केंद्र में, जिसकी सरकार, उसके दबाव में काम करती, यही बात हो रही है। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त चुनाव में प्रमुख संस्थागत कर, कमियों में से एक है कम पारदर्शिता का होना, क्योंकि इनका चयन मौजूद सरकार की पसंद पर आधारित होता है। जो जू हजूर जी हजूर कर लेगा उसी की नियुक्ति आप देखेंगे कर दी जाएगी।
तो और उन्हीं के लिए काम भी करना पड़ेगा। इसके अलावा ईवीएम में खराबी, हैक होने और वोट दर्ज ना होने जैसे आरोपों से भी निर्वाचन आयोग के प्रति आम जनता के विश्वास में कमी आती है। और आज के समय में आप लोग जनता के बीच जाकर अगर बात करें चुनाव आयोग के बारे में तो लोग हंसने लगते हैं, मजाक उड़ाने लगते हैं। कई लोग कहते हैं कि ईवीएम हैक हो जाती है, खराब हो जाती है, एक वोट इसे डालते हैं उसको जाता है, तो इस तरह का भ्रम भी होने लगा है। और अभी भी आप देखिए कई राज्यों में बहुत कम वोटिंग होती है, लोग जाते ही नहीं हैं। वर्तमान समय में सत्ताधारी दल के पक्ष में निचले स्तर पर नौकरशाही की मिलीभगत के खिलाफ सतर्क रहने की आयोग के सामने बड़ी चुनौती भी है। और आयोग के जनादेश और जनादेश का समर्थन करने वाली प्रक्रियाओं को और अधिक कानूनी समर्थन प्रदान करने की आवश्यकता है। और आप देखेंगे नैतिकता सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है कि सक्षम और योग्य व्यक्ति उच्च पदों का दायित्व संभाले। और निर्वाचन आयोग की निष्पक्षता सुनिश्चित करने के लिए द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट में सिफारिश की गई थी। क्या की गई थी? लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष का नेता, कानून मंत्री और राज्यसभा के उपाध्यक्ष, साथ ही प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में बना कॉलेजियम मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति के समक्ष नाम प्रस्तावित करे। इसमें विपक्ष का नेता भी शामिल हो, आप देखिए कानून मंत्री भी शामिल हो, लोकसभा अध्यक्ष भी शामिल हो, राज्यसभा के उपाध्यक्ष भी शामिल हो। इसमें एक समिति बने और वो समिति एक तरह से आप देखिए किसी व्यक्ति का नाम तय करे और उसे राष्ट्रपति के पास भेजे कि इसमें से आप क्या बना दीजिए, किसी को मुख्य चुनाव आयुक्त बना दीजिए, चुनाव आयुक्त नियुक्त कर दीजिए। तो इस पर लोगों को भरोसा रहेगा, विपक्षी दलों को भी भरोसा बने रहेगा। अब आप देखिए किसी एक व्यक्ति के हाथ में हो पूरा कि इसे चाहिए, इसे उठा के इसे बदल दीजिए, इसे चुनाव आयुक्त बना दीजिए, वो अपने हिसाब से काम नहीं कर रहा है हमारे मतलब के लिए, तो उसे हटाकर दूसरे को ले आइए, कब नियुक्ति कर दीजिए, कब हटा दीजिए। तो ये सब चुनाव एक तरह से आप देखिए प्रश्न चिन्ह खड़े करते हैं और सवालों के घेरे में चुनाव आयोग को लाते हैं। और संवैधानिक संस्था बनाने का यही उद्देश्य रहता है कि एक तरह से उसकी निष्पक्षता बनी रहे, लोग भरोसा करते रहें। क्योंकि आज देखिए आप लोग पुलिस पर से भरोसा उठा, पुलिस व्यवस्था से आधे से अधिक लोग रिपोर्ट लिखवाने नहीं जाते हैं, सोचते हैं कि अरे जाएंगे वहाँ इतना वो लूटेंगे, ऐसा होगा वैसा होगा, इससे अच्छा है घर में ही पड़े रहो और लंबा प्रकरण चलेगा, ये चलेगा वो चलेगा। तो इस भरोसे को आप देखिए चुनाव आयोग की जिम्मेदारी रहती है, उन पदों पर जो बैठे लोग हैं उनकी भी जिम्मेदारी रहती है कि भरोसा बना बना रहे, क्योंकि लोग जाना भी वहाँ पसंद नहीं करेंगे। तो फिलहाल इसके बारे में मुझे लगता है कि एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है चुनाव आयोग का। और कुछ आपके सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं बेझिझक। मुझे लगता है कि चुनाव आयोग से संबंधित कोई सवाल आपका नहीं रहा होगा, अगर रहा है तो आप लोग नीचे बेझिझक बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।